हेलो दोस्तों स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में आज हम आपको अधारकार्ट का स्टेटस ऑनलाइन मोबाइल से किस तरह चेक करते हैं वो बताएंगे तो Chrome browser open करेंगे Chrome browser में हम दालेंगे UIDAI यहाँ पर टाइप करेंगे टाइप करने के बाद इससे सर्च करेंगे सर्च करने के बाद यहाँ पर जो first में आएगा UIDAI.gov.in इस पर हम क्लिक करेंगे यह official site है आधारकार्ट की इस पर क्लिक करने के बाद इस तरह कैसा interface आपको दिखाए देगा इसमें हमें जेक आधार स्टेटस पर क्लिक करना है इसमें हमें जो भी हमने अपने आधार कार्ड में बदल किये हैं Mobile number हो, email ID हो या नाम में कुछ correction किया है वो का स्टेटस हमें इस तरीके से देखने को मिलेगा यह जेक आधार स्टेटस पर हमें क्लिक करना है क्लिक करनेके बाद कुछ इस तरह हो कि हमें हम नहां पंपर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह हमें इंटरफेस दीखा दिखाजएगा को कि थोड़ा सा स्क्रोल निक्टे करने के बाद चेक यहां पर, आपको दिखाता होंगे यह चेक, enrollment and update status पर हमें click करना है जो हमें slip दी गई है, वो slip के उबर गई इस तरह के से जो enrollment number होता है वो enrollment number यहाँ पर हमें नीचे type करना है यहाँ पर type करना है टाइप करने के बाद वो slip पर की हमें date दालना है और date इस तरह दालना है वो आपको मैं बताऊंगा first year दालना है जैसे की 2021 बाद में month दालना है जैसे की 06, 07 या कुछ और इसके बाद में date दालना है इस तरह के से यहाँ पर fill up करना है और उसके बाद हमें time भी दालना है time इस तरह के से हमको दिखा जेंगा time भी पूरा fill up करना है सिर्फ नमबर लेने हैं कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो आपको दिखाई दे रहा होगा टाइप करने के बाद हैं आपर submit बटन पर क्लिक करना है submit बटन पर क्लिक करने के बाद आपका जो status है वह इस तरीके से आपको दिखाई देगा I hope friend यह वीडियो आपको पसंद आए होगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजे लाइक कीजे और कमेंट करना न भूले इसी तरह की वीडियो आपके लिए हम लाते रहेंगे और आपका नॉलेज बड़ाते रहेंगे झाल